नमस्कार दोस्तों, target High में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, स्वास्थ्य विभाग में सेंट्रल गवर्नमेंट से एक और भर्ती विज्ञापन आ चुका है। ऑल इंडिया लेवल का दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट रहेगा। आपको दोस्तों इसमें परमानेंट पोस्टिंग मिलने वाला है। भर्ती विज्ञापन दोस्तों JIPMER से पब्लिश किया गया है। भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें आवेदन करने के लिए एलिजिबल हैं, चाहे वो मेल कैंडिडेट हों या फीमेल, दोनों इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों भर्ती विज्ञापन group B and group C के लिए पब्लिश किया गया है, जिसमें दोस्तों पैरामेडिकल स्टाफ साथ में नर्सिंग स्टाफ के लिए पोस्ट शामिल किया गया। तो दोस्तों इसमें कौन-कौन सा पोस्ट रहेगा, साथ में आपसे क्वालिफिकेशन क्या मांगा जाएगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, कैसे आपको अप्लाई करना है और एज लिमिट क्या दिया जाएगा, सारी जानकारी दोस्तों वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। आप वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। साथ में ये नोटिफिकेशन के पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram channel को भी ज्वाइन कर लें, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की और भर्ती विज्ञापन दोस्तों JIPMER से पब्लिश किया गया है, आप इसमें देख सकते हैं। Jawaharlal institute of post graduate medical education and research centre से भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है और इसमें भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। इसमें दोस्तों group B and group C के लिए पोस्ट पब्लिश किया गया है, देख सकते हैं। JIPMER पौंडीचेरी से दोस्तों भर्ती विज्ञापन पब्लिश हुआ है जुलाई 2024 को। और इसमें दोस्तों कौन-कौन सा पोस्ट रहेगा, कैसे आपको अप्लाई करना है, सारी जानकारी आगे हम कवर करने वाले हैं, आप वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों फर्स्ट में हम ग्रुप बी के लिए बात करेंगे, इसमें कौन-कौन सा पोस्ट है ये देख लेते हैं। तो इसमें पहला जो पोस्ट है वो जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर के लिए रहेगा, जिसमें टोटल एक पोस्ट शामिल किया गया है। साथ में जूनियर ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट के लिए इसमें भी दोस्तों एक ही पोस्ट है। और मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट के लिए दोस्तों इसमें पोस्ट शामिल किया गया है, टोटल इसमें चार पोस्ट रहेगा। और इसमें दोस्तों आपको कैटेगरी वाइज भी बताया गया है, केवल हम इसमें नंबर ऑफ पोस्ट की बात करेंगे। और फोर्थ नंबर पे दोस्तों आपको nursing officer के लिए पोस्ट देखने को मिल जाएगा, जिसमें 154 पोस्ट है और ये आपको कैटेगरी वाइज बताया जा रहा है। और दोस्तों tutor in speech pathology and audiology के लिए भी दोस्तों इसमें पोस्ट शामिल किया गया है, इसमें भी एक ही पोस्ट है। और XRAY technician के लिए दोस्तों पोस्ट है, एक पोस्ट रहेगा रेडियोथेरेपी के लिए। और जो कैंडिडेट रेडियो डायग्नोसिस से कंप्लीट किए अपना डिग्री डिप्लोमा, उनके लिए फाइव पोस्ट शामिल किया गया है। साथ में दोस्तों एट नंबर पे आपको टेक्निकल असिस्टेंट के लिए पोस्ट देखने को मिलेगा, जिसमें एक ही पोस्ट है। और टेक्निकल असिस्टेंट न्यूक्लियर मेडिसिन के लिए भी एक ही पोस्ट है। तो ग्रुप बी में दोस्तों 169 पोस्ट के लिए ये भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है, जिसमें ग्रुप बी में नाइन अलग अलग पोस्ट शामिल किया गया है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं ग्रुप सी के लिए कौन कौन से इसमें पोस्ट है। तो इसमें फर्स्ट जो पोस्ट रहेगा एनेस्थीसिया टेक्नीशियन के लिए, जिसमें एक पोस्ट है। आइडियोलॉजी टेक्नीशियन के लिए दोस्तों एक पोस्ट है। जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए 24 पोस्ट है। साथ में फोर्थ नंबर पे pharmacist के लिए पोस्ट शामिल किया गया है, जिसमें छः पोस्ट है। और रिस्पायरेटरी लेबोरेटरी टेक्नीशियन के लिए दोस्तों दो पोस्ट है।
स्टेनोग्राफर के लिए भी दोस्तों इसमें पोस्ट है, एक ही पोस्ट शामिल किया गया है और साथ में कार्डियोग्राफी टेक्नीशियन के लिए पाँच पोस्ट है। तो दोस्तों ग्रुप सी में टोटल सात अलग अलग पोस्ट के लिए ये नोटिफिकेशन पब्लिश हुआ है, जिसमें फोर्टी टोटल पोस्ट है। और दोस्तों दोनों को यदि हम टोटल करें group B and group C को, तो दो सौ नौ पोस्ट के लिए भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है। और इसमें दोस्तों जो फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट हैं उनके लिए अलग से पोस्ट है, देख सकते हैं। कैटेगरी वाइज आपको बताया गया है, पोस्ट वाइज और पोस्ट कोड वाइज। तो मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट के लिए एक पोस्ट रहेगा, साथ में nursing officer के लिए दोस्तों इसमें ट्वेंटी थ्री पोस्ट रहेगा, जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए चार पोस्ट है और pharmacist के लिए एक है, साथ में स्टेनोग्राफर के लिए इसमें एक पोस्ट शामिल किया गया है। ये जो पोस्ट हैं दोस्तों इसमें फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट के लिए रहेगा और एक्स सर्विसमैन के लिए भी है। टोटल दस पोस्ट इसमें junior administrative officer sorry assistant के लिए रहेगा और स्टेनोग्राफर के लिए भी एक ही पोस्ट है। तो ये अलग से आपको बताया जा रहा है। अब इसमें हम बात करेंगे आपसे क्वालिफिकेशन क्या मांगा जा रहा। तो फर्स्ट में दोस्तों इसमें हम बात कर लेते हैं जूनियर ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट के लिए। तो दोस्तों इसमें आपके पास एसेंशियल क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस में बताया जा रहा है, आपके पास डिग्री होना चाहिए ऑक्यूपेशनल थेरेपी का और टू इयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस भी होना ज़रूरी है। साथ में जिनके पास डिप्लोमा होगा ऑक्यूपेशनल थेरेपी में थ्री ईयर का, उनसे दोस्तों इसमें थ्री ईयर का एक्सपीरियंस भी मांगा जा रहा है। और सैलरी देख सकते हैं इसमें पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये आपका ये स्टार्टिंग बेसिक सैलरी रहेगा। सेवन सी पी सी के अनुसार दोस्तों आपको सैलरी मिलने वाला है लेवल सिक्स का, थर्टी फाइव ईयर्स आपको इसमें एज लिमिट दिया जा रहा है। और नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट के लिए है, एम एल टी के लिए। और इसमें दोस्तों डिग्री वाले कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे जिनके पास बैचलर डिग्री कंप्लीट होगा मेडिकल लेबोरेटरी साइंस में, जिनका भी दोस्तों इसमें बी एम एल एस कंप्लीट है वो इसमें आवेदन कर पाएंगे। साथ में दोस्तों इस पोस्ट में bachelor degree in medical laboratory technology B M L T वाले कैंडिडेट भी आवेदन कर पाएंगे। और दोस्तों जिनका bachelor degree M L T blood bank से कंप्लीट है वो भी इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। प्लस दोस्तों आपके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। इसमें दोस्तों केवल डिग्री वाले कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे जो पोस्ट मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट के लिए है। इसमें डिप्लोमा वाले कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है। सैलरी की बात करें तो इसमें लेवल सिक्स का आपको सैलरी मिलेगा, पैंतीस हज़ार चार सौ से आपका ये स्टार्टिंग सैलरी है। सेवन सी पी सी के अनुसार आपको सैलरी दिया जाएगा, थर्टी इयर्स एज लिमिट है और साथ में इसमें आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है। दोस्तों यदि आपको lab technician का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर चाहिए तो आप हमसे व्हाट्सएप पे संपर्क करें। हमारा WhatsApp number double eight two one nine six two seven seven nine, इस नंबर पे दोस्तों आप संपर्क करें, आपको सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे। आप हमें व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हैं, आपको वहाँ पे पता चल जाएगा कौन-कौन से आपको प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिलने वाला है। तो यदि आपको चाहिए तो आप ज़रूर हमसे संपर्क करें। और नेक्स्ट दोस्तों बात कर लेते हैं nursing officer के लिए।
तो इसमें दोस्तों इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास बीएससी ऑनर्स नर्सिंग कंप्लीट है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। साथ में बीएससी नर्सिंग यदि आपका कंप्लीट है तो भी आप एलिजिबल रहेंगे। और जो कैंडिडेट दोस्तों post basic BSc nursing complete किए हैं वो भी इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। साथ में इसमें दोस्तों डिप्लोमा वाले कैंडिडेट भी आवेदन कर पाएंगे, जिनका भी इसमें जीएनएम कंप्लीट होगा वो भी दोस्तों इस पोस्ट के लिए आवेदन करने के लिए एलिजिबल हैं। और डिप्लोमा वाले कैंडिडेट से दोस्तों इसमें टू इयर्स का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है। मिनिमम फिफ्टी बेड के हॉस्पिटल में आपका ये एक्सपीरियंस होना चाहिए और नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है, तभी दोस्तों आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे, चाहे आपके पास डिग्री हो या डिप्लोमा, इसमें रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। और सैलरी पैकेज देख सकते हैं, इसमें लेवल सेवन का मिलेगा, फोर्टी फोर थाउजेंड आपका ये बेसिक सैलरी रहेगा। और सेवन्थ सी पी सी के अनुसार दोस्तों सैलरी दिया जाएगा। Thirty five years age limit है, साथ में एज रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है, आगे आपको पता चलेगा, आप वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। नेक्स्ट इस tutor in speech pathology and audiology के लिए बात कर लेते हैं तो इसमें आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए स्पीच एंड लैंग्वेज पैथोलॉजी में। और यदि आपके पास डिग्री होगा speech and language pathology audiology में तो भी दोस्तों आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। प्लस डिग्री वाले कैंडिडेट से थ्री ईयर का एक्सपीरियंस भी मांगा जा रहा है। और सैलरी पैकेज सेम रहेगा लेवल सेवन का, थर्टी फाइव ईयर्स आपको एज लिमिट दिया जा रहा है। अब दोस्तों इसमें बात कर लेते हैं XRAY technician के लिए। तो पहले हम रेडियोथेरेपी के लिए बात करेंगे तो आपके पास बीएससी इन रेडिएशन टेक्नोलॉजी में आपका ये डिग्री कंप्लीट होना चाहिए। साथ में यदि आपके पास बीएससी इन रेडियोथेरेपी टेक्नोलॉजी का डिग्री कंप्लीट है तो भी दोस्तों आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। प्लस दोस्तों आपके पास रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है, तभी दोस्तों आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। थर्टी फाइव थाउजेंड आपका ये बेसिक सैलरी रहेगा, लेवल सिक्स का मिलेगा और थर्टी ईयर्स आपको एज लिमिट दिया जा रहा है। XRAY technician रेडियो डायग्नोसिस के लिए बात करें दोस्तों तो इसमें आपके पास रेडियोग्राफी या टेक्नोलॉजी इमेजिंग टेक्नोलॉजी का आपके पास डिग्री होना चाहिए और टू इयर्स का एक्सपीरियंस होना भी ज़रूरी है। सैलरी पैकेज सेम रहेगा, एज लिमिट भी सेम ही दिया जा रहा है। और दोस्तों टेक्निकल असिस्टेंट के लिए बात करें फिजियोलॉजी के लिए तो आपके पास रिलेटेड फील्ड में ही डिग्री होना चाहिए या फिर आपके पास डिप्लोमा होगा टू इयर्स के एक्सपीरियंस के साथ, तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। और टेक्निकल असिस्टेंट न्यूक्लियर मेडिसिन के लिए दोस्तों बात करें तो इसमें डिग्री होना चाहिए आपके पास न्यूक्लियर मेडिसिन टेक्नोलॉजी का। और पे लेवल दोस्तों देख सकते हैं लेवल सिक्स का रहेगा, पैंतीस हज़ार आपका basic salary, thirty five years age limit दिया जा रहा है। अब दोस्तों इसमें बात कर लेते हैं ग्रुप सी के लिए जो पोस्ट है उसमें आपसे क्वालिफिकेशन क्या मांगा जा रहा है। तो फर्स्ट में एनेस्थीसिया टेक्नीशियन के लिए बात करेंगे तो इसमें दोस्तों जिनके पास भी डिग्री होगा एनेस्थीसिया टेक्नोलॉजी का वो इसमें आवेदन करने के लिए एलिजिबल है विदाउट एनी एक्सपीरियंस के। और डिप्लोमा वाले कैंडिडेट भी आवेदन कर पाएंगे, इनसे इसमें वन ईयर का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है और थर्टी ईयर्स एज लिमिट भी दिया जा रहा है आपको। लेवल फोर का आपको सैलरी दिया जाएगा, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपका बेसिक सैलरी है। आइडियोलॉजी टेक्नीशियन के लिए दोस्तों बात करें तो इसमें डिप्लोमा होना चाहिए हेयरिंग लैंग्वेज में, लैंग्वेज एंड स्पीच में। और आपसे इसमें आपको जो सैलरी है वो लेवल फोर का दिया जाएगा, अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसमें जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए। तो आपका इसमें ट्वेल्थ पास कंप्लीट होना चाहिए, साथ में टाइपिंग स्पीड भी आपको बताया जा रहा है इसमें थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट आपका इंग्लिश में होना चाहिए और यदि आपका थर्टी वर्ड पर मिनट हिंदी में है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। कंप्यूटर में आपका टाइपिंग होना ज़रूरी है दोस्तों। और लेवल टू का आपको सैलरी दिया जाएगा उन्नीस सौ सॉरी उन्नीस हज़ार आपका ये बेसिक सैलरी रहेगा। सेवन्थ सी पी सी के अनुसार ही सैलरी दिया जाएगा। थर्टी ईयर्स एज लिमिट है। नेक्स्ट दोस्तों इसमें pharmacist के लिए बात कर लेते हैं। तो इसेंशियल क्वालिफिकेशन में देख सकते हैं डिग्री होना चाहिए आपके पास। यदि आपके पास बी फार्मा कंप्लीट है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। साथ में वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और दोस्तों जिनके पास भी डी फार्मा कंप्लीट है उनसे इसमें टू इयर्स का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा। प्लस आपके पास रजिस्ट्रेशन होना चाहिए फार्मेसी काउंसिल में। और इसमें लेवल फाइव का आपको सैलरी दिया जाएगा, उनतीस हज़ार दो सौ आपका ये बेसिक सैलरी है। थर्टी ईयर्स आपको एज लिमिट दिया जा रहा है। रिस्पायरेटरी लेबोरेटरी टेक्नीशियन के लिए दोस्तों इसमें B S C M L T वाले कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे और लेवल फाइव का ही सैलरी रहेगा, थर्टी ईयर्स एज लिमिट दिया जा रहा है। नेक्स्ट इसमें स्टेनोग्राफर के लिए बात करें तो स्टेनोग्राफर में दोस्तों आपसे ट्वेल्थ क्लास आपका कंप्लीट होगा तो आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। साथ में इसमें आपसे स्किल टेस्ट भी आपको बताया जा रहा है, इसको आप रीड कर लीजिएगा। और कार्डियोग्राफिक टेक्नीशियन के लिए दोस्तों देख सकते हैं बीएससी कार्डियो टेक्नोलॉजी वाले कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे, या फिर आपके पास कार्डियक लेबोरेटरी टेक्नीशियन का डिग्री कंप्लीट है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। लेवल फोर का सैलरी रहेगा और थर्टी इयर्स आपको इसमें एज लिमिट दिया जा रहा। तो दोस्तों इसमें ग्रुप बी और ग्रुप सी में जितने भी पोस्ट थे सभी का मैं आपको क्वालिफिकेशन साथ में एज लिमिट सैलरी पैकेज बता दिया हूँ। अब इसमें बात करेंगे आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा और कैसे आपको इसमें अप्लाई करना है। तो सिलेक्शन प्रोसेस के लिए दोस्तों इसमें आपको बताया गया आपका इसमें सीबीटी एंड स्किल टेस्ट के माध्यम से सिलेक्शन होने वाला है और आपका जो सीबीटी का सिलेबस है वो जल्दी पब्लिश किया जाएगा। अभी इसको पब्लिश नहीं किया गया, इसके लिए आपको इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा है। इसमें देख सकते हैं scheme of examination and syllabus for CBT will be publish shortly in JIPMER website. तो दोस्तों इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे इसको जल्दी पब्लिश किया जाएगा जो इसका सिलेबस होगा सीबीटी एग्ज़ाम का। और दोस्तों ये आपको क्वालिफाई मार्क बताया जा रहा है कैटेगरी वाइज जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए सीबीटी एग्जाम में 50% इसमें क्वालिफाई मार्क रहेगा और इसमें जो आपका स्किल टेस्ट होगा इसका 50%, साथ में अदर जितने भी कैटेगरी आपको बताया जा रहा है इसमें एस सी एस टी के लिए फोर्टी परसेंट रखा गया है। नेक्स्ट दोस्तों इसमें हम बात करेंगे आपका जो एज रिलैक्सेशन आपको इसमें कितना मिलने वाला है। तो इसके लिए भी आपको कैटेगरी वाइज बताया गया है, एस सी और एस टी के लिए फाइव ईयर दिया जाएगा, ओ बी सी के लिए थ्री ईयर, साथ में अदर जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट में एम्प्लॉय हैं उनको भी इसमें बताया गया है, तो आप इसको रीड कर लीजिएगा। आपको इसमें अप्लाई कैसे करना है वो देख लेते हैं। तो अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको इसमें फर्स्ट में बताया जा रहा है इंपॉर्टेंट डेट में दोस्तों देख सकते हैं online registration of application in, तो दोस्तों ये आपको वेबसाइट बताया जा रहा है, इस वेबसाइट के माध्यम से आपको आवेदन करना है। अवेलेबल फॉर्म 19 जुलाई 2024, तो दोस्तों 19 जुलाई से इसमें आवेदन होना स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट आपका ये 19 अगस्त शाम को साढ़े चार बजे तक आपको समय दिया जा रहा है आवेदन करने के लिए। देख सकते हैं online registration of application close on, तो 19 अगस्त तक दोस्तों आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपको वन मंथ के लिए इसमें समय दिया जा रहा है। जो भी कैंडिडेट दोस्तों एलिजिबल हैं ज़रूर इसमें आवेदन करें। ये भर्ती विज्ञापन डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, आपको इसमें परमानेंट पोस्टिंग मिलने वाला है। ऑल इंडिया लेवल का दोस्तों भर्ती विज्ञापन है, भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे और आपका इसमें सीबीटी एग्ज़ाम के माध्यम से सिलेक्शन होने वाला है। और ये आपको बता दिया गया आपका जो एडमिट कार्ड है उन्नीस सॉरी दो सितंबर को पब्लिश कर दिया जाएगा इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। और नेक्स्ट चौदह सितंबर को दोस्तों आपको ये सीबीटी एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। देख सकते हैं ऑनलाइन मोड ओनली आपका ये एग्ज़ाम रहेगा। तो सीबीटी एग्ज़ाम के माध्यम से ही आपका इसमें सिलेक्शन होने वाला है। और सीबीटी एग्ज़ाम किस सिटी पे होगा इसके लिए भी दोस्तों आपको इसमें इंफॉर्मेशन दिया जा रहा है, तो एक बार हम उसको भी रीड कर लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं exam city for written examination, तो ये आपको बताया जा रहा है जहाँ पर भी आपका ये सीबीटी एग्ज़ाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। तो दोस्तों ट्वेंटी अलग अलग ये सिटी आपको इसमें बताया गया है, देख सकते हैं आप इसको रीड कर लीजिएगा। ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ आप हमारे Telegram channel से इसी तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया हमारे Telegram channel को तो ज्वाइन कर लें, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसी तरीके से ज्वाइन होकर ये पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। ट्वेंटी अलग अलग सिटी बताया गया है दोस्तों, इस सिटी में आपका ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा ऑनलाइन के माध्यम से। और दोस्तों जब आप अप्लाई करेंगे तो आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी पे करना होगा, इसके लिए भी आपको बताया गया है। तो कैटेगरी वाइज देख सकते हैं, जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए पंद्रह सौ रुपये प्लस आपको ट्रांजैक्शन चार्ज भी इसमें पे करना होगा। ओबीसी के लिए भी पंद्रह सौ रुपये रहेगा, एससी एसटी के लिए बारह सौ रुपये प्लस इसमें ट्रांजैक्शन चार्ज भी देना पड़ेगा। और दोस्तों जो कैंडिडेट फिजिकल हैंडीकैप है उनके लिए दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस इसमें नील रखा गया है। ये अदर जितने भी कैटेगरी कैंडिडेट है उन्हीं को इसमें एप्लीकेशन फ़ीस पे करना होगा, केवल फिजिकल हैंडीकैप के लिए ही एप्लीकेशन फ़ीस नील है। तो आपको ऑनलाइन के माध्यम से ही अपना एप्लीकेशन फ़ीस पे करना है और ऑनलाइन के माध्यम से ही आपको आवेदन करना होगा। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot JIPMER dot education dot in. इस वेबसाइट के माध्यम से दोस्तों आपको अपना आवेदन सबमिट करना होगा। आपको वन मंथ के लिए समय दिया जा रहा है आवेदन करने के लिए। यदि आप एलिजिबल हैं ज़रूर इसमें आवेदन करें, आपको इसमें परमानेंट बेसिस पे पोस्टिंग मिलने वाला है। डायरेक्ट ये रिक्रूटमेंट है दोस्तों। और नोटिफिकेशन के पीडीएफ के लिए दोस्तों आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लें या फिर दोस्तों आप इसके official website Jawaharlal Institute of Post Graduate Medical Education Research Centre के ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से भी डाउनलोड कर पाएंगे। और दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ में यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों हम हर दिन ऐसी जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करते रहते हैं। Thank you so much.